Hello friends, this is Rahul, welcome to JRF Dreamers. So friends, आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे UGC NET paper 1 की unit 8 that is ICT। तो फ्रेंड्स, इसी चैनल पर मैं ऑलरेडी आपके साथ काफ़ी सारे वीडियो शेयर कर चुका हूँ regarding the paper 1 and paper 2 commerce. तो फ्रेंड्स, अगर आप तैयारी कर रहे हैं नेट की तो उन वीडियोस को भी जरूर देख लेना, ठीक है। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे स्पेसिफिकली मेंशन किया कंप्लीट यूनिट। तो कंप्लीट यूनिट का ये मतलब नहीं रहेगा कि मैं इसमें सारे के सारे टॉपिक्स को इंक्लूड करूँगा। मैंने लास्ट 5 इयर्स को एनालाइज करने के बाद जो से टॉपिक सबसे ज़्यादा रिपीट हो रहे थे, जिनमें से बार-बार क्वेश्चन आ रहा था, उन टॉपिक्स को स्पेसिफिकली मेंशन किया है इस वीडियो के अंदर। और उसके अलावा कुछ वो भी टॉपिक्स मेंशन किया है जो मुझे लगता है कि आने वाले टाइम में इनमें से क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। तो ऐसा मत सोचना कि इसमें सारे के सारे टॉपिक्स आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। इस चीज़ के लिए मैं आपको पहले ही क्लैरिफिकेशन दे देता हूँ। हाँ, लेकिन अगर आपको लगता है कि कोई टॉपिक ऐसा है जो इंपॉर्टेंट है वो स्किप हो गया है, तो आप कमेंट करके मुझे बता देना, उसके ऊपर मैं सेपरेट वीडियो आपके लिए ले आऊँगा। ओके, सो चलिए टाइम को वेस्ट किए बिना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक जो मुझे अभी तक लगा वो था types of memory. मेमोरी कितने तरह की होती है, क्योंकि रैम और रोम ऐसे क्वेश्चन है जिसमें से बार-बार क्वेश्चन रिपीट हो रहा है, रिपीट हो रहा है, तो मैंने सोचा इसको सबसे पहले कंसीडर कर लिया जाए, ठीक है। चलिए, तो मेमोरी जो है बेसिकली दो कैटेगरी की है हमारे पास, रैम और रोम, जिसमें जो रोम है वो तीन तरह की है, पी रोम, ई रोम और डब्ल्यू रोम। अगर रैम की बात करें तो एस रैम और डी रैम, ठीक है। अब हम जानते हैं कि रैम क्या होता है और रोम क्या होता है, और उसके जो टाइप्स हैं वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, उनमें से भी कई बार क्वेश्चन आए हुए हैं तो उनको भी हम जानने की कोशिश करेंगे। चलिए, तो सबसे पहले बात तो मेमोरी की बात कर लेते हैं। तो मेमोरी बेसिकली क्या है, जिसमें हमारा डाटा स्टोर होता है। तो सबसे पहले बात करते हैं रोम की। तो रोम हमारे क्या है, रीड ओनली मेमोरी। तो ऐसी मेमोरी जिसको हम सिर्फ रीड कर सकते हैं, एडिट नहीं कर सकते हैं, उसको कहते हैं ROM. It is a permanent type of memory. Its contents are not lost when the power supply is switched off. तो बेसिकली परमानेंट की जो हमारी मेमोरी होती है, जो हमारी बेसिकली हार्ड डिस्क की कह सकते हैं हम, जिसमें डाटा स्टोर होता है, जिसकी मेमोरी लॉस्ट नहीं होती। अगर हमारी जो केबल है वो चली जाए, जो कंप्यूटर है वो ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाए, तभी भी ये मेमोरी क्या नहीं होती, लॉस्ट नहीं होती, क्योंकि परमानेंट नेचर की मेमोरी होती है जो हमारी हार्ड डिस्क के अंदर बेसिकली हमें देखने को मिलती है, ठीक है। जैसे कि आजकल आप मोबाइल लोगे तो मोबाइल के अंदर एक साइड रैम दे रखे होते हैं कि इस मोबाइल में इतनी रैम होगी, और एक साइड रोम दे रखी होती है। तो बेसिकली जो हमारी परमानेंट मेमोरी है उसको हम रोम से डिनोट करते हैं। Store crucial information essentially to operate the system. तो इसमें हम बेसिकली क्रूशियल जितनी भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन होती है, ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है कि it is a non volatile in nature. तो इसमें जो मेमोरी है हमारी रोम, ये नॉन वोलेटाइल है, ठीक है। इसका जो नेचर है नॉन वोलेटाइल है। बहुत बार ये क्वेश्चन हमें देखने को मिला है असर्शन रीजन के अंदर, उसमें बेसिकली रैम और रोम के रिगार्डिंग है कि रैम वोलेटाइल है रोम वोलेटाइल है। तो इसका आपको पता होना चाहिए कि जो रोम है वो हमारी नॉन वोलेटाइल नेचर के अंदर है, कि ये परमानेंट है तो इसलिए नॉन वोलेटाइल है। ऑलवेज रिटेन इट्स डाटा, हमेशा डाटा रिटेन रहेगा, चाहे कंप्यूटर ऑन है चाहे ऑफ है। Use in calculator and peripheral devices. आप ये पेरिफेरल डिवाइसेस कौन से होते हैं, इसके ऊपर मैंने सेपरेट टॉपिक इसी में इंक्लूड करा है, आने वाले टाइम में हम देखेंगे। ROM is further classified into 4 types. तो बेसिकली चार तरह की रोम है, M PROM, EPROM and double E PROM देखते हैं। सबसे पहले प्रोम, सबसे पहली बात तो ये कि इनकी फुल फॉर्म जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। जनरल डायरेक्ट क्वेश्चन आपसे आज किया जा सकता है। देखो ict एक ऐसी यूनिट है जिसमें से सिंपल सिंपल क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, ज़्यादा हार्ड क्वेश्चंस नहीं आते। तो मैं आपको यहाँ पे जनरल नॉलेज के बेस पर काम नहीं करवा रहा हूँ, मैं सिर्फ आपको एक एग्जाम के लिए प्रिपेयर करवाने की बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो इसलिए मैंने इसको डिटेल में नहीं ज़्यादा इंक्लूड करा है, जितना हमारा कंटेंट रिलेट करता है एग्जाम से उसी चीज़ को मेंशन करने की कोशिश करी है। सबसे पहले बात करते हैं प्रोम की। तो programmable read only memory, it can be program by the user, once program the data and instruction can not be changed. तो प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी, एक बार आपने प्रोग्राम कर दिया डाटा को, उसके बाद आप उसको चेंज नहीं कर सकते, ठीक है। तो वो चीज़ें आपको हमेशा कांस्टेंट कंसिस्टेंट देखने को मिलेंगी। इसके बाद है ई प्रोम। ई प्रोम क्या है? It can be reprogram to erase data from it, expose it to ultraviolet rate. अब जिसके आगे इरेज लग गया, इसका मतलब हम डाटा को इरेज तो कर सकते हैं, लेकिन उसको इरेज करना इतना इजी नहीं है। उसको इरेज करने के लिए आपको किसी चीज़ की रिक्वायरमेंट है, और वो क्या है, हमारे अल्ट्रावायलेट रेज लाइट की, जिसके थ्रू आप डाटा को इरेज करके दोबारा स्टोर कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद है डबल ई प्रॉम। अब डबल ई क्या है? इलेक्ट्रिकली इरेजेबल, नाम से पता लग रहा है इलेक्ट्रिकली इरेजेबल। अभी तक तो आपको अल्ट्रावायलेट रेज लाइट की रिक्वायरमेंट थी, बट इसके अंदर क्या है, आप डाटा को इरेज कर सकते हैं और वो इजीली कर सकते हैं क्योंकि टेक्नोलॉजी अपग्रेड हो चुकी है। तो आप इलेक्ट्रॉनिकली क्या कर सकते हैं, डाटा को इरेज कर सकते हैं, only a portion of the chip, लेकिन कंप्लीट डाटा को अभी भी इरेज नहीं कर सकते। सिर्फ आप पार्शियल डाटा को इरेज कर सकते हैं, थोड़ी बहुत जगह बना सकते हैं डाटा को इरेज करके, इलेक्ट्रिकली इरेज करके आप डाटा को थोड़ी बहुत जगह बना सकते हैं जिसमें आप नया डाटा स्टोर कर सकते हैं, वो है डबल ई प्रॉम। देन हम बात करते हैं रैम। तो रैम जो है रैंडम एक्सेस मेमोरी, पहली बात तो इनकी फुल फॉर्म भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है। तो रैम की फुल फॉर्म है रैंडम एक्सेस मेमोरी, बहुत बेसिक है, ये तो काफ़ी टाइम से पढ़ते आए हुए हैं। It is also called as the main memory और द प्राइमरी मेमोरी। तो रैम हमारी मेन मेमोरी है जबकि रोम हमारी सेकेंडरी मेमोरी है, इस चीज़ का भी आपको पता होना चाहिए। Data stored in RAM until the consumer, uh, computer is running. तो जो हमारा रैम है, रैम के अंदर डाटा तब तक स्टोर रहेगा जब तक आपका कंप्यूटर रन कर रहा है, ठीक है। क्योंकि तभी, अ, यूपीएस की डिमांड बढ़ी थी, क्योंकि रैम का जो डाटा है वो बहुत जल्दी क्या हो जाता है, डिलीट हो जाता है। जैसे ही कंप्यूटर ऑफ हुआ, रैम का जो डाटा है, क्योंकि टेम्परेरी डाटा होता है, कंप्यूटर के ऑफ होते ही वो सारा डाटा क्या हो जाता है हमारा, डिलीट हो जाता है, ठीक है। तो रैम में बेसिकली डाटा तब तक रहता है जब तक आपका कंप्यूटर क्या है, ऑन है। क्योंकि टेम्परेरी डाटा है तो रैम की किस तरह की नेचर की है, वोलेटाइल नेचर की है, ये काफी इंपॉर्टेंट है, ये याद रखना। रोम जो है नॉन वोलेटाइल नेचर है और रैम हमारा कैसा है, वोलेटाइल नेचर की है। टाइप्स ऑफ रैम, अब रैम दो तरह की है, एक है एस रैम, एक है डी रैम। एस रैम का मतलब स्टेटिक रैम और डी रैम का मतलब डायनामिक रैम। नाम से पता लग रहा है एक स्टेटिक है एक डायनामिक है। तो स्टेटिक कौन सी होती है, it is a type of semiconductor which is widely used in computing devices and microprocessor. तो बेसिकली परमानेंट नेचर का है जो हमारा जो है वाइडली यूज किया जाता है कंप्यूटर डिवाइसेस के अंदर।
और अगर हम बात करें डायनामिक रैम की, तो डायनामिक रैम क्या है, it is made of capacitor and has smaller data life span. तो इसका जो लाइफ स्पैन है वो स्मॉलर है in comparison to static RAM, क्योंकि स्टेटिक तो हमको नाम से पता लग रहा है लॉन्ग टर्म के लिए चलेगा, लेकिन जो डायनामिक है उसका जो लाइफ स्पैन है वो काफ़ी कम होता है इन कंपैरिजन टू स्टेटिक। तो अगर हम इन दोनों की डिफरेंस की बात करें, दोनों का डिफरेंस काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मैटर भी करता है स्टेटिक और डायनामिक का। तो स्टेटिक जो होती है वो एक्सपेंसिव होती है क्योंकि वो लॉन्ग टर्म के लिए होता है तो वो एक्सपेंसिव होती है, जबकि डायनामिक जो होती है वो इनएक्सपेंसिव होती है इन कंपैरिजन टू स्टेटिक। जो स्टेटिक है वो फास्टर होती है डी रैम के कंपैरिजन में और ये स्लोवर होती है। स्टेटिक फास्टर होती है इसलिए ये ज़्यादा पावर को कंज्यूम करती है, लेकिन ये कम पावर पे भी काम कर लेती है। यूज फॉर कैचे मेमोरी, जो कैचे मेमोरी होती है, अब ये कैचे मेमोरी कौन सी है इसको मैं नेक्स्ट स्लाइड में आपके साथ डिस्कस करता हूँ, लेकिन ये use for main memory. Dynamic RAM जो है वो मेन मेमोरी के लिए यूज होती है। जनरेट मोर हीट, क्योंकि ये फास्टर होती है तो इसलिए ज़्यादा हीट को जनरेट करती है। डायनामिक मेमोरी जो है कम हीट को जनरेट करती है। ओके, होप सो क्लियर हो गया होगा आपको रैम रोम के बारे में जो थोड़ा बहुत भी डिफरेंस है वो भी क्लियर हो गया होगा। चलिए, जो थर्ड मेमोरी है हमारी कैचे मेमोरी, बहुत ज़्यादा ट्रेंड में चल रही है कैचे मेमोरी जो है। अब ये सबसे ज़्यादा हाई स्पीड मेमोरी होती है। एक चीज़ भी आपको याद रखना, कई बार ये क्वेश्चन आ जाता है हमारे पास, which one of the following memory is the high speed memory. तो जो कैचे मेमोरी है जो सबसे ज़्यादा टेम्परेरी होती है वो सबसे ज़्यादा हाई स्पीड हमारी मेमोरी कहलाती है। तो जनरली आप मोबाइल में देखोगे तो हम क्या करते हैं, जब भी हम गूगल पर कुछ टाइप करते हैं तो ऑटोमेटिकली अगर हमने पहले सर्च किया होता है तो वो ऑटोमेटिकली लिखा जाता है। इसका मतलब क्या है कि वो हमारा कैचे जो है उसके अंदर सेव्ड हो चुका है, कैची मेमोरी में वो चीज़ क्या है सेव हो चुकी है जो मैंने पहले सर्च किया था, जो हमारी हिस्ट्री है, ठीक है। तो जैसे ही मैं गूगल के अंदर कुछ चीज़ टाइप करता हूँ तो वो ऑटोमेटिकली उस चीज़ को कैच कर लेता है। तो ये जो मेमोरी है ये कौन सी कैचे मेमोरी है। तो इसके अंदर जो डाटा स्टोर होता है जिसको दोबारा असेस मैं कर सकता हूँ तो वो सारा हमारा कैचे मेमोरी में ही स्टोर होता है। CPU can access it more quickly than primary memory. तो सीपीयू जो है बेसिकली इस मेमोरी को जल्दी असेस कर पाता है rather than primary memory. So it is a synonymous with high speed CPU and to improve its performance. It can be reserve part of the main memory. तो ये मेन मेमोरी का ही पार्ट है, लेकिन ये रिजर्व पार्ट रहता है और ये काफ़ी कॉस्टली भी होती है। कैचे मेमोरी काफ़ी कॉस्टली भी होती है in comparison to RAM and ROM. It makes sure that the data is instantly available for CPU whenever the CPU needs data. तो ये इसका मेन काम क्या होता है कि जैसे सीपीयू को डाटा की रिक्वायरमेंट होती है तो इसकी कोशिश रहती है कि उसको जल्दी ही डाटा को प्रोवाइड कराया जाए, ठीक है। It act as a buffer between RAM and CPU. तो रैम और सीपीयू के बीच में लिंक बनाने का काम करती है हमारी कैचे मेमोरी, ठीक है। तो मैंने आपको पहले ही कहा कि ये डाटा को थोड़ा रिजर्व करके चलती है, इन द सेंस जैसे मैं कुछ सर्च कर रहा हूँ तो उसको प्रोवाइड कराने में हिस्ट्री जितनी भी रहती है हमारी वो प्रोवाइड कराने में काम करती है हमारी कैचे मेमोरी, ठीक है। तो ये फास्टर होती है, सबसे ज़्यादा फास्टर है हमारी कैचे मेमोरी। तो इस चीज़ का भी आपको याद रखना है, ठीक है। क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है।
ओके, कुछ क्वेश्चंस आपके लिए। तो क्वेश्चन है हमारा, which of the following computer component faster in terms of speed. तो ये जून 2019 में क्वेश्चन आया है हमारे नेट के अंदर कि कौन सा इसमें सबसे ज़्यादा फास्टर है, ठीक है, रैम, रोम, यूएसबी ड्राइव और हार्ड डिस्क। उसके अलावा है फ्रेंड्स, इसका आंसर आपको नीचे कमेंट करके बताना है, फिर मैं आपको बताऊंगा आपका ठीक है नहीं है। In comparison with static RAM memory, the dynamic RAM memory has lower bit density and high power consumption, high bit density, lower power consumption, lower bit density, lower power consumption और नन ऑफ दिस। ओके, तो आपको कंपैरिजन में बताना है कि जो स्टैटिक रैम है वो डायनामिक रैम के कंपैरिजन में कैसी है। ओके, इसका भी आंसर आपको नीचे कमेंट करके बताना है। होप सो क्लियर हो गया होगा। चलिए तो फ्रेंड्स, अभी हमने एक चीज़ पढ़ी थी पेरिफेरल डिवाइसेस के बारे में। तो पेरिफेरल डिवाइसेस जो कि कंसीडर करती है इनपुट और आउटपुट डिवाइसेस, दोनों को मिलाकर ही हम पेरिफेरल डिवाइसेस कहते हैं, ठीक है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है फ्रेंड्स। जनरली यही पूछा जाता है कि which one of the following is the input device. चार ऑप्शन दे दिए जाएंगे, उनमें से पूछ लेंगे कौन सी इनपुट डिवाइस है। लगता है हमें बहुत सिंपल है, बट कई बार एक ऐसी डिवाइस हमसे पूछ लेते हैं जो हम सोचने में सोचते रह जाते हैं कि ये कौन सी डिवाइस है। लाइकवाइज मैं आपसे पूछ लेता हूँ कि पेन ड्राइव बताओ कौन सी डिवाइस है। अब पेन ड्राइव से डाटा हम लेते भी हैं, पेन ड्राइव से डाटा हम देते भी हैं, ठीक है। तो हम इसमें काफ़ी कंफ्यूज हो जाते हैं कि किस तरह की डिवाइस है, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चन आपको यहाँ पर देखने को जरूर मिलेंगे, इस चीज़ को मैंने क्लियर कर रखा है। चलिए, तो peripheral devices are known as computer peripheral input output devices. तो वो पेरिफेरल डिवाइसेस को ही इनपुट आउट डिवाइसेस कह देते हैं। Used to enter information and instruction into a computer for storage or processing or to deliver the processing data to a human operator. तो peripheral are commonly divided into three kinds. तो तीन पार्ट्स में बेसिकली इसको डिवाइड कर रखा है। एक होता है इनपुट डिवाइस, एक होता है आउटपुट डिवाइस और एक होता है हमारी स्टोरेज डिवाइस। तो तीसरी कैटेगरी भी हम कभी भी कई बार इंक्लूड कर लेते हैं, वो है हमारी स्टोरेज डिवाइस। वैसे बेसिकली हम दो में ही डिवाइड करके चलते हैं, एक है इनपुट और दूसरा है आउटपुट, लेकिन समटाइम्स हम तीसरी को भी इंक्लूड कर लेते हैं और वो है हमारी स्टोरेज डिवाइस। अब इनपुट डिवाइसेस कौन सी होती हैं? हर वो डिवाइस जिसके थ्रू मैं डाटा प्रोवाइड कर रहा हूं कंप्यूटर के अंदर, इनपुट कर रहा हूं। देखो नाम से पता लग रहा है, डाटा को इनपुट किया जा रहा है किस चीज़ के अंदर, कंप्यूटर के अंदर। तो उस डिवाइस को क्या कहेंगे, जिसके थ्रू इनपुट किया जा रहा है वो कहलाएगी इनपुट डिवाइस। अब खुद से सोचो कि हर वो डिवाइस जिसके थ्रू मैं डाटा ट्रांसफर कर रहा हूँ कंप्यूटर के अंदर, चाहे वो कीबोर्ड है, कीबोर्ड से टाइप कर रहा हूँ, डाटा कहाँ जा रहा है, पीसी के अंदर जा रहा है, तो वो इनपुट डिवाइस है। माउस है, क्लिक कर रहा हूँ, डाटा ऑपरेट कहाँ हो रहा है, कंप्यूटर के अंदर हो रहा है। तो जॉयस्टिक है, लाइट पेन है, माइक्रोफोन है, स्कैनर है, बारकोड रीडर है। बस आपको इतना याद रखना है कि कौन कौन सी डिवाइस हमारी इनपुट है और कौन कौन सी हमारी आउटपुट है। क्वेश्चन इससे ज़्यादा कुछ नहीं पूछा जाता, इन चीज़ों का आपको पता होना चाहिए। और जहाँ जहाँ से क्वेश्चन पूछे गए हैं मैंने उन सारे डिवाइसेस का यहाँ पे नाम लिख दिया है। कई बार क्वेश्चन पूछ लेते हैं जॉयस्टिक के रिगार्डिंग और लाइट पेन के रिगार्डिंग, यहाँ पे हम कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि जो कॉमन चीज़ें हम यूज़ कर रहे हैं उनके लिए तो हमको पता होता है, लेकिन जो चीज़ें हम बेसिकली यूज़ में नहीं ला रहे हैं उन चीज़ों के बारे में ज़्यादा पूछा जाता है। तो लाइट पेन हमारा जॉयस्टिक जो है, बारकोड रीडर है, ये सारा इनपुट एक इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं कंप्यूटर के अंदर, तो ये इनपुट डिवाइस है हमारी।
सेम आउटपुट है। आउटपुट डिवाइसेस कौन सी होती है जिसके थ्रू हम डाटा ले रहे हैं। अभी तक हम डाटा दे रहे थे, अब हम डाटा ले रहे हैं, तो वो सारी की सारी क्या रह जाएंगी हमारी आउटपुट डिवाइस। जैसे कि हमारा कंप्यूटर है, पीसी मॉनिटर है, जो एलईडी स्क्रीन है हमारी, वो क्या है हमारी आउटपुट डिवाइस है, वो मुझे कुछ ना कुछ आउटपुट प्रोवाइड कर रही है। प्रिंटर है, मेरे को क्या है पेजेस की प्रिंटर के अंदर क्या है प्रिंट कमांड दे रहा हूँ, उसके बाद मुझे पेजेस मिल रहे हैं प्रिंट होकर, तो कुछ ना कुछ आउटपुट मिल रहा है, तो ये आउटपुट डिवाइस है। ऐसे स्पीकर हो गया, प्रोजेक्टर हो गया, हेडफोन्स हो गया, प्लोटर। याद रखना फ्रेंड्स, प्लोटर काफ़ी बार पूछा जाता है क्योंकि ये हमें नहीं पता होता, जनरल सेंस में हम इसको कंसीडर नहीं करते हैं। तो प्लोटर हमारी क्या है, आउटपुट डिवाइस है। सेम टेलीविजन भी हमारी क्या है, आउटपुट डिवाइस है। इसके अलावा स्टोरेज डिवाइस, स्टार्टिंग में मैंने पूछा आपसे कि पेन ड्राइव कौन सी डिवाइस है, तो पेन ड्राइव ना तो इनपुट है ना आउटपुट है, ये एक स्टोरेज डिवाइस कहलाती है, ठीक है। इस चीज़ का भी आपको पता होना चाहिए। तो सी डी रोम हो गया, डीवीडी ड्राइव हो गया, फ्लैश मेमोरी हो गया, पेन ड्राइव हो गया, ये सारी की सारी हमारी स्टोरेज डिवाइस कहलाती हैं। ना तो हम इनको इनपुट में रख सकते हैं, ना ही हम इसको आउटपुट में रख सकते हैं। इनको हम रखेंगे किस चीज़ के अंदर, स्टोरेज डिवाइस के अंदर। होप सो क्लियर हो गया होगा फ्रेंड्स। ओके, <coughs> अब हम डिस्कस करते हैं ईमेल, इलेक्ट्रॉनिकली मेल। तो ईमेल भी फ्रेंड्स काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक रहा है, एग्जामिनर का काफ़ी फेवरेट टॉपिक रहा है। इवन नेट के अंदर ही नहीं, केवीएस के अंदर, एस्टेट के अंदर और टेट एग्जाम जितने भी होते हैं उसमें भी ईमेल का काफ़ी जिक्र किया जाता है। और जितने भी वो एग्जाम जिसमें कंप्यूटर के रिगार्डिंग हमारा पैटर्न रहता है, तो वहाँ पे ईमेल के बारे में ज़रूर पूछा जाता है, ठीक है। तो छोटा सा टॉपिक है, लेट्स डिस्कस। सबसे पहली बात तो ईमेल, ईमेल की फुल फॉर्म क्या होती है, इलेक्ट्रॉनिक मेल। होप्स आपको पता होगा, बट फिर भी कई बार कईयों को नहीं पता होता, तो ईमेल को हम इलेक्ट्रॉनिक मेल से जानते हैं। तो अगर हम बात करें ईमेल, तो email is also known as email a method of exchange digitally message. तो बेसिकली क्या है, एक फॉर्मल वे है जिसके थ्रू हम मैसेज को एक्सचेंज करते हैं। आप कहोगे हम तो WhatsApp के थ्रू भी करते हैं, हम तो facebook के थ्रू भी करते हैं, तभी मैंने स्टार्टिंग में एक फॉर्मल लगाया, क्योंकि जितनी भी हमारी ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं, कंपनीज होती हैं, वो मैसेज को एक्सचेंज करने के लिए ईमेल का ही यूज़ करती हैं। Email server accept, forward, deliver and store message. अब जितने भी मैसेज जो करे जाते हैं, सेंड किए जाते हैं, उसके पीछे एक सर्वर काम कर रहा होता है, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उसके बारे में आपको जानना चाहिए। वो सर्वर ही सारा काम करता है मैसेज को डिलीवर करने में, सेंड करने में और रिसीव करवाने में, सारा काम जो है सर्वर का ही होता है। अब वो सर्वर कौन सा होता है नेक्स्ट स्लाइड में हम जानेंगे। ईमेल के कौन कौन से कंपोनेंट्स होते हैं, तो बेसिकली हमारे फोर कंपोनेंट्स होते हैं। सबसे पहला होता है टू। टू क्या है, किसको हम मेल सेंड कर रहे हैं, जिसमें हम डालते हैं, जिसको हम मेल सेंड कर रहे हैं उसको हम डालते हैं टू के अंदर। फ्रॉम, कौन मेल सेंड कर रहा है, मान लो मैं अपने दोस्त के पास मेल सेंड कर रहा हूं, उसका नाम केशव है, तो केशव आएगा टू के अंदर। सेंड कौन कर रहा हूं, मैं, मेरा नाम राहुल, तो राहुल की जो मेल आएगी वो आएगी किसके अंदर, फ्रॉम के अंदर। बहुत बेसिक चीज़ें हैं, ठीक है, बताने का कोई तुक नहीं बनता, लेकिन स्टिल हम इस चीज़ को पढ़ रहे हैं तो हमको पता होनी चाहिए। सीसी कार्बन कॉपी और BCC client blind carbon copy, इस दोनों के ऊपर काफ़ी बार क्वेश्चन आया है। सीसी के अंदर क्या है, मान लो मुझे किसी के साथ मेल शेयर करना है, ठीक है, मान लो केशव के साथ मेल शेयर करना है, लेकिन मैं चाह रहा हूं कि इसी मेल को मैं अपने दूसरे फ्रेंड के साथ भी शेयर करूं। मान लो मैं ट्रिप का एक प्लान कर रहा हूं, तो मैं केशव के साथ सपोज करो मेरा फ्रेंड है आकाश, तो मैं केशव के साथ आकाश को भी शेयर करना चाहता हूँ, तो मैं अब आकाश को अलग से मेल ना कर कर उसको सीसी में डाल दूंगा, ठीक है, कार्बन कॉपी के अंदर डाल दूंगा ताकि दोनों को एक साथ में मेल चले जाए। लेकिन कंडीशन ये होती है, जो, जो मेरा दोस्त केशव है उसको भी पता लग जाएगा कि मैंने ये मेल किस किस के साथ शेयर करी है। अगर मैं सीसी में उसका नाम डाल देता हूँ, अगर मैं अपने दूसरे फ्रेंड का नाम आकाश का नाम सीसी में डाल देता हूं, तो आकाश को भी पता होगा कि मैंने ये मेल केशव के साथ शेयर करी है और केशव को भी पता होगा कि यही सेम मेल मैंने आकाश के साथ भी शेयर करी है। लेकिन अगर मैं उसी को ब्लाइंड कार्बन कॉपी के अंदर डाल दूं, देखो ब्लाइंड नाम से पता लग रहा है ब्लाइंड कार्बन कॉपी, इसका मतलब क्या है कि ना तो मेरे केशव दोस्त को पता लगेगा कि मैंने आकाश के साथ फाइल शेयर करी है, ना ही आकाश को पता लगेगा कि ये मेल मैंने केशव के साथ शेयर करी है। तो हाइड करने का जो काम किया जाता है वो ब्लाइंड कार्बन कॉपी करती है, अनहाइड का जो काम रहता है वो कार्बन कॉपी के अंदर रहता है। तो नाम से पता लग रहा है बीसीसी ब्लाइंड कार्बन कॉपी और सीसीसी कार्बन कॉपी। होप सो बात क्लियर हो गई होगी फ्रेंड्स, ठीक है। चीज़ें कॉमन है, I know कि ये सारी चीज़ें कॉमन है, बट जब क्वेश्चन आस्क किया जाता है ना तो हमारा जो माइंड है वो स्ट्राइक नहीं कर पाता है एकदम से, तो इसलिए आपको इन चीज़ों का पता होना चाहिए। अब जो स्टेप्स आते हैं सेंडिंग मेल, तो ये स्टेप्स जो प्रोसीजर है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें आपको पता लगेगा कौन सा सर्वर यूज़ किया जाता है मेल को सेंड करने के लिए। दोस्तों sender composes a message using an email client on the computer. तो सबसे पहले सेंडर क्या करता है, मैसेज को क्या करता है, ईमेल का यूज करता है मैसेज को डिलीवर करने के लिए। When the user sends the message, the email text and achievements uploaded on the SMTP. तो याद रखना ईमेल का जितना भी काम हैंडल किया जाता है तो वो इस प्रोटोकॉल के थ्रू किया जाता है, SMTP। इसके फुल फॉर्म है सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। अब कई बार क्वेश्चन डायरेक्ट पूछ लिया जाता है what is the full form of SMTP। तो SMTP की फुल फॉर्म है सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। तो इस प्रोटोकॉल का सबसे ज़्यादा यूज किया जाता है मैसेज को डिलीवर करने में और मैसेज को रिसीव करने में। तो जैसे ही मैं मेल करूंगा तो वो मेल सीधा डायरेक्ट उसके पास नहीं जाएगा, इस प्रोटोकॉल के पास जाएगा, सर्वर के पास जाएगा। ये क्या करेगा, all outgoing message into mail queue while the SMTP server communicates with the DNS। तो जैसे ही मैं मैसेज सेंड करूंगा तो वो सबसे पहले SMTP server के पास जाएगा, वो कम्युनिकेट करेगा किसको, डोमेन नेम सिस्टम को। जो दूसरे का डोमेन सिस्टम है, जिसने भी अपनी आईडी बना रखी है जिस डोमेन के साथ, मान लो at the rate Gmail dot com, at the rate Yahoo dot com, उस डोमेन को वो एनालाइज करेगा। कौन एनालाइज करेगा, डोमेन नेम सिस्टम। अगर उसको वो पर्टिकुलर डोमेन मिल जाता है तब तो मैसेज डायरेक्ट डिलीवर हो जाएगा। इन केस अगर वो डोमेन नहीं मिलता है, मान लो मैंने सेंड करा, मेरे दोस्त की आईडी थी Keshav at the rate Yahoo dot com, ठीक है, Keshav at the rate Yahoo dot com उसकी ईमेल आईडी थी, बट उसने याहू से ना करके मैंने क्या डाल दिया Keshav at the rate Gmail dot com, तो इस वक्त जो डोमेन है वो उसको अटैच नहीं करेगा, तो वो जो मैसेज है वो वापस रिवर्ट बैक कर देगा किसको, मुझे, राहुल को रिवर्ट बैक कर देगा। ये इन्फॉर्मेशन देगा कि ये जो डोमेन है ये हमें फाइंड आउट नहीं हुआ है, इसलिए हम मैसेज को डिलीवर नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है। तो इन दोनों का रोल होता है SMTP का और डोमेन नेम सिस्टम का।
If F M T P server find the recipient email address it will transfer the message. अगर ईमेल एड्रेस को फाइंड आउट कर लेता है तो ट्रांसफर हो जाएगा मैसेज, अगर फाइंड आउट नहीं किया जाएगा तो मैसेज जो है ट्रांसफर नहीं किया जाएगा और एक नोटिफिकेशन रिसीव होगी कि आपका जो ईमेल है वो सामने वाले तक नहीं पहुंचा। ओके, अब कुछ क्वेश्चंस आपके लिए फ्रेंड्स, प्रैक्टिस बेस्ड क्वेश्चन है। Which protocol is only only used for sending and receiving? काफ़ी सिंपल है, होप सो क्लियर हो गया होगा। What does S P A M refers to the context of mail? तो फ्रेंड्स एक चीज़ और काफ़ी बार पूछी जाती है, स्पैम। स्पैम मेल कौन सा होता है? बहुत बार आपने देखा होगा कई बार मैसेज हमें डायरेक्ट रिसीव नहीं होते, वो स्पैम में चले जाते हैं। तो आपको बताना है ए अनसोलिसिटेड और unwanted email, B email sent to a specific person, C email with large attachment, D email containing sensitive information. Hope so friends आप इनको अटेम्प्ट करके इसका आंसर जरूर कमेंट बॉक्स में देंगे, देन मैं आपको बताऊंगा कि आपका आंसर ठीक है या नहीं है। ओके, तो चलिए फ्रेंड्स अब हम डिस्कस करते हैं next topic, units of storage memory. तो फ्रेंड्स ये जो टॉपिक है काफ़ी बेसिक है बट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसमें से काफ़ी सारे क्वेश्चंस आते हैं। क्वेश्चंस किस तरह के आते हैं जो हमको यूनिट्स दे रखे होते हैं स्टोरेज मेमोरी के, लाइक हमें एम बी दे रखा है, के बी दे रखे है, टी बी और जी बी। इसको हमें क्या करना होता है, अरेंज करना होता है, वेदर इट इज असेंडिंग और डिसेंडिंग। असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में हमें इसको अरेंज करना होता है। तो ये बहुत बार रिपीट हो चुका है सेम लेवल का क्वेश्चन। एक बार क्या हुआ था, एक बार हमारा जो क्वेश्चन आया उसमें हमें क्या दे रखा था, वन जी बी दे रखा था, उसको टू की पावर में हमें क्या करना था, कन्वर्ट करना था। तो इस तरह के क्वेश्चन हमें देखने को मिलते हैं इस टॉपिक में से, ठीक है। तो एक टॉपिक बेसिक लेवल का है लेकिन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो हम इसको सारे यूनिट डिस्कस करेंगे इसके अंदर, ठीक है। डिसेंडिंग ऑर्डर में हम वर्क करेंगे, सॉरी असेंडिंग ऑर्डर में हम वर्क करेंगे इनकी यूनिट्स के अंदर। चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले जो यूनिट आती है, सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट जो है हमारी वो है बिट, ठीक है। तो बिट जो है हमारी सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट है, represent a single binary digit which can be either zero और वन। तो ये बाइनरी डिजिट को रिप्रेजेंट करती है जो जीरो और वन। आपको पता है कि हमारी बाइनरी डिजिट दो ही हैं, एक जीरो है और दो दूसरी वन है, जिसमें हम बाइनरी नंबर्स को भी रिप्रेजेंट करते हैं जीरो और वन की फॉर्म के अंदर, ठीक है। तो ये कहलाती है बिट। तो क्वेश्चन आ सकता है, अगर बहुत ज़्यादा बेसिक क्वेश्चन आया तो मनमाने असर्शन रीजन में ये भी डाल देते हैं, assertion the bit is the smallest unit, तो यस दिस इज ट्रू। उसके बाद है बाइट। बाइट क्या है, comprise of eight bit, so comprises of eight bit. तो बाइट के अंदर टोटल कितने बिट्स आते हैं, एट बिट आती है। तो सेकंड जो लार्जेस्ट यूनिट है वो कौन सी हमारी बाइट है। Often consider the fundamental unit of storage. तो याद रखना बाइट को फंडामेंटल यूनिट कंसीडर किया गया है स्टोरेज की, ठीक है। बिट के कंपैरिजन में बाइट को ही फंडामेंटल यूनिट माना गया है स्टोरेज की। तो ये भी इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन यहां से भी आ सकता है। Which one of the following is the fundamental unit of storage, so that is byte. इसके बाद है केबी, किलोबाइट। तो किलोबाइट जो है इक्विवेलेंट टू 1024 बाइट और टू रेज टू पावर 10।
Frequently use to quantify small amount of data. तो बेसिकली जितनी भी हमारी स्मॉल फाइल्स होती हैं वो हमारी केबी के अंदर ही होती हैं। जैसे कि अगर हम बात करें टेक्स्ट फाइल की या सिंपल इमेजेस की बात करें तो वो हमारी किस में होती है, केबी की फॉर्म में ही होती हैं। जो आप WhatsApp पे शेयर करते हो इमेजेस वो सारी केबी में की फॉर्म में ही होती हैं। और केबी जो है वो इक्विवेलेंट होता है 1024 बाइट्स, और ये two raise to power ten इसका इंपॉर्टेंट है, ये याद रखना, इसके ऊपर काफ़ी बार क्वेश्चन आ जाता है। ओके, नेक्स्ट है एमबी, मेगाबाइट। मेगाबाइट जो है वो इक्वल है 1024 केबी और two raise to power 20। Often use to describe the size of documents, photos and music files. जितने भी हम बेसिकली म्यूजिक फाइल्स शेयर करते हैं वो सारे किसमें होती है, हमारी एमबी में होती है। ठीक है, उसके बाद हम बात करते हैं जीबी। एमबी के बाद आती है जीबी। अब जीबी जो है उसमें होती है 1024 मेगाबाइट और इसको हम डिफाइन करते हैं two raise to power thirty. Frequently employed while discussing larger files, high resolution photos हो गया, वीडियो सॉफ्टवेयर इंस्टॉलेशन। तो जितने भी हमारे मूवीज़ की बात करें, ठीक है, हाई क्वालिटी की वीडियोस की बात करें, वो सारी की सारी किसमें होती है, हमारी जीबी की फॉर्म में ही होती है। इससे लार्जर लेवल पे चलते हैं और वो आता है हमारे पास TB, that is terabyte, equivalent to 1024 GB और two raise to power forty. Used to express significant amount of data such as extensive media, libraries, database and server storage. तो काफ़ी जो हाई लेवल की जो स्टोरेज होती है वो सारी टीबी में ही हमारी काउंट होती है। तो आजकल जितने भी लैपटॉप्स हैं, आजकल जो आ रहे हैं मॉडर्न लैपटॉप्स, उनमें जो हमारी डिस्क दे रखी होती है वो टीबी की ही होती है। ठीक है, स्टोरेज जो डिस्क दे रखी होती है वो टीबी की ही होती है। इसके बाद है पीबी, पेटाबाइट। तो पेटाबाइट जो है उसमें इंक्लूड होते हैं 1024 terabyte, two raise to power fifty. Often employed while discussing massive amount of data such as scientific research, big data analytics to data centers. तो जितने भी हमारे डाटा सेंटर्स हैं जहाँ पे डाटा को स्टोर किया जाता है वहाँ पे पीबी को क्या किया जाता है, यूज किया जाता है। तो इस स्टोरेज यूनिट को यूज किया जाता है पीबी को। इसके बाद है ईबी, एक्साबाइट। तो एक्साबाइट आता है equal to 1024 PB, approximately two raise to power sixty, frequently use in discussion regarding global data storage. तो अगर हम ग्लोबल डाटा की बात करें, ठीक है, तो वो वो किसी स्टोरेज यूनिट में काउंट होता है, वो होता है ईबी, एक्साबाइट में। उसके बाद है वाईबी, योटाबाइट। इसकी फुल फॉर्म भी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, तो थोड़ा सा ध्यान रखना। YB yottabyte equivalent to 1024 zettabytes, ठीक है। सो 1024 जेटाबाइट्स के इक्वल है। अभी जेटाबाइट्स नेक्स्ट में आएगा। Two raise to power eighty, the highest unit of storage measurement currently defined. तो योटाबाइट जो है वो हाईएस्ट यूनिट उसको डिफाइन किया गया है, ठीक है। तो योटाबाइट जो है हमारी हाईएस्ट यूनिट जो है मानी जाती है वाईबी। होप सो फ्रेंड्स आपको क्लियर हो गया होगा। चलिए, तो कुछ क्वेश्चंस आपके लिए किस तरह के क्वेश्चंस है, यहाँ से आपको आइडिया हो जाएगा। How many bytes are in terabytes? तो 1024 बाइट्स, eight five seven six bytes, one zero seven three seven four one eight two four bytes और one zero double nine five double one six two seven seven double six byte. तो फ्रेंड्स ये एक क्वेश्चन जो है कोई एग्जाम में से, पर्टिकुलर एग्जाम में से लिया हुआ है, तो क्वेश्चन इस तरह से भी आपसे पूछा जा सकता है, कोई बड़ा इशू नहीं है कि आपको टीबी को कन्वर्ट करना है किस चीज़ के अंदर, बाइट्स के अंदर, तो ये काफ़ी डिफिकल्ट हो जाएगा। होप सो आपको क्लियर कर लिया होगा, मल्टीप्लाई कर करके काम करना है इसमें आपको, ठीक है, कैलकुलेटिव काम ज़्यादा है। तो इसका आंसर आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which unit of storage memory is use to measure the capacity of floppy disk. तो फ्लॉपी डिस्क की जो हमारी कैपेसिटी है उसको मेजर करने के लिए कौन सी यूनिट का हम यूज़ करते हैं? A M B, B K B, C G B और D T B. So friends इसका भी आंसर आपको नीचे कमेंट करके बताना है। होप सो क्लियर हो गया होगा। चलिए अब डिस्कस करते हैं one of the most important topic, type of virus. Virus generally हम आ, अपने कॉमन लाइफ में वायरस को काफ़ी सुनते हैं, हैं कोरोना वायरस, उनके बाद वो इस वायरस की बात नहीं हो रही है। तो जनरली जो कंप्यूटर के वायरस होते हैं उनकी भी अलग अलग कैटेगरी होती है, उसके बारे में हम यहाँ पे बात करेंगे, ठीक है। तो वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मैच ऑफ द फॉलोइंग में जनरली यहाँ से आपको क्वेश्चन देखने को जरूर मिल सकता है। एक साइड आपको वायरस दे रखे होंगे, दूसरी साइड उसके मीनिंग दे रखे होंगे, तो आपको मैच करना होगा। तो वायरस एक तरह का नहीं होता, वायरस कई सारे तरह के होते हैं। वन बाय वन हम डिस्कस करेंगे। चलिए तो पहले मैं आपको बताता हूँ कौन कौन से वायरस हम डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहला है file infectors, boot sector virus, polymorphic virus, worms, Trojan horses, ransomware, spyware, adware, botnets. तो ये सारे के सारे हम डिस्कस करने वाले हैं। कुछ के बारे में आपने सुन रखा होगा, लेकिन कुछ ऐसे हैं जो बिल्कुल ही न्यू है हमारे लिए, ठीक है। तो मैच ऑफ द फॉलोइंग में ये आस्क किए जा सकते हैं। ओके, सो चलिए वन बाय वन डिस्कस करते हैं। सबसे पहला है फाइल इन्फेक्टर्स। तो फ्रेंड्स एक चीज़ याद रखना, ये इनके जो मीनिंग है ना, इनके जो नाम है वायरस के, उसके बेस पर ही इनके मीनिंग क्लियर है, ठीक है। तो नाम के अंदर ही इनके मीनिंग छुपे हुए हैं। तो सबसे पहले file inspector infectors. So these virus infect executable files such as dot com और dot exe files by attaching themselves to the host program. तो बेसिकली फाइल इन्फेक्टर्स हैं, तो ये हमारी जितनी भी फाइल्स हैं जो डॉट कॉम और डॉट एक्सी वाली फाइल्स होती हैं उनको इन्फेक्ट करते हैं। When the infected file is executed, the virus code is activated. जैसे मान लो मैंने कोई फाइल डाउनलोड करी नेट से और जैसे ही मैं उस फाइल को एग्जीक्यूट करता हूँ, रन करता हूँ, तो ये वायरस ऑटोमेटिकली क्या हो जाता है, अपडेट हो जाता है। याद रखना, बिना रन करे कभी भी ये वायरस एक्टिवेट नहीं होता। जैसे ही मैं फाइल को एग्जीक्यूट करूँगा, मान लो मैं नेट से कोई फाइल डाउनलोड करी और उसको एग्जीक्यूट करना स्टार्ट किया, वैसे ही ये जो वायरस है ऑटोमेटिकली अपडेट हो जाता है, एक्टिवेट हो जाता है। इसको कहते हैं हम फाइल इन्फेक्टर्स। तो ये फाइल्स को क्या करते हैं, अफेक्ट करते हैं, ठीक है। जैसे कई बार कहते हैं कि मेरी फाइल ओपन ही नहीं हो रही है, मैं नेट से डाउनलोड करी वो ओपन ही नहीं हो रही है, तो वो कहीं ना कहीं अफेक्टेड फाइल होती है, उसके अंदर वायरस आया होता है, इस करके वो ओपन ही नहीं होती है।
इसके बाद है बूट सेक्टर वायरस। अभी बूट सेक्टर वायरस कौन सा होता है? These virus target the boot sector of the computer hardware drive and other storage media. When infected file is booted, the virus is loaded into the memory. तो बेसिकली अगेन तो क्या होता है, देखो जब हम अपने जितना भी हमारी जो हार्ड ड्राइव होती है या स्टोरेज डिवाइस होती है उसको अफेक्ट करता है हमारा ये वायरस, ठीक है। जो मेरा डाटा है बेसिकली उसी को अफेक्ट कर रहा है। जैसे ही मैं अपने कंप्यूटर को बूटअप में लगाता हूँ तो उसके बाद ये एक्टिवेट हो जाता है मेरा जो वायरस है, ओके। उससे पहले एक्टिवेट नहीं होता। जब मैं अपने सिस्टम को बूटअप करता हूँ, और अफेक्ट किस चीज़ को करेगा, ये हार्ड ड्राइव को करेगा और स्टोरेज ड्राइव को, जिसमें मेरा डाटा है उस चीज़ को ही ये क्या करता है, अफेक्ट करता है। तो ये जैसे ही बूटअप करेंगे हम अपने सिस्टम को तो ये अदर फाइल्स को भी क्या करना स्टार्ट कर देगा, अफेक्ट करना स्टार्ट कर देगा। तो एक चीज़ याद रखना, वायरस कभी भी ऑटोमेटिकली एक्टिवेट नहीं होता, उसको एक्टिवेट करने के लिए एक सिग्नल की रिक्वायरमेंट होती है। वो सिग्नल या तो हम किसी भी चीज़ को रन करके कर सकते हैं या उसको बूटअप करके कर सकते हैं। उसके बाद है पॉलीमॉर्फिक वायरस। अभी पॉलीमॉर्फिक वायरस कौन सा होता है? Polymorphic virus have the ability to change their own code and appearance to avoid detection by antivirus. तो ये बहुत ज़्यादा खतरनाक एक तरह का हमारा वायरस है। क्यों है? क्योंकि ये जो वायरस है ना, ये अपना रूप बदलता रहता है। जैसे कि एक वेरिएंट आया था कोविड का, कोरोना वायरस का एक वेरिएंट था, जिसमें वो ऑटोमेटिकली क्या हो रहा था, अपना जो रूप है वो चेंज कर रहा था, जिसकी वजह से वैक्सीन जो है उसके ऊपर काम ही नहीं कर पा रही थी। तो उसी तरह का वायरस है ये हमारा पॉलीमॉर्फिक वायरस। इसमें क्या होता है, ये जो वायरस है ये अपनी अपीयरेंस को चेंज करता रहता है, क्योंकि जो एंटीवायरस बनाए जाते हैं वो पर्टिकुलर एक वायरस को ध्यान में रख के बनाया जाता है, लेकिन जब वो वायरस ही अपनी अपीयरेंस चेंज कर रहा है तो उसको टारगेट करना बड़ा मुश्किल हो जाता है, ठीक है। तो ये हार्मफुल है, ये काफ़ी वायरस जो है पॉलीमॉर्फिक वायरस, ये डिटेक्ट करना मुश्किल हो जाता है। They uses encryption and code mutation techniques to generate different version of themselves. तो आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है, जैसे मान लो एक साइड हमें दे रखा है पॉलीमॉर्फिक वायरस, दूसरी साइड उसका मीनिंग दे रखा है। मीनिंग के अंदर उन्होंने दे दिया कि एक ऐसा वायरस जो म्यूटेट होता रहता है, तो वो कौन सा होगा, तो वो हमारा पॉलीमॉर्फिक वायरस होगा। इसके बाद आता है वॉर्म्स। वॉर्म्स क्या है? Are self replicating programs that can spread independently across computer network. अभी जो वॉर्म्स होते हैं ना, ये इंडिपेंडेंटली स्प्रेड होते हैं, इनको किसी चीज़ की जरूरत नहीं होती है, ठीक है। Unlike virus, worms do not require a host program to spread, they exploit network and can cause significant damage by consuming network bandwidth. तो अब ये जो वायरस होता है ना, ये हमारे नेटवर्क से आता है। जैसे कि मान लो मैंने किसी का वाईफाई कनेक्ट कर रखा है, वाईफाई से कनेक्ट कर रखा है, किसी के हॉटस्पॉट से कनेक्ट कर रखा है, तो उसके थ्रू ये वायरस जो है हमारे में ऑटोमेटिकली ट्रांसफर हो जाएगा, उसको कहेंगे वॉर्म्स। तो ये नेटवर्क के थ्रू ज़्यादा कनेक्टेड रहता है, ठीक है, और ये इंडिपेंडेंटली वर्क करता है, इसको किसी होस्ट प्रोग्राम की रिक्वायरमेंट नहीं है। इसका मतलब क्या कि कोई सिस्टम को बूटअप करने की या फाइल को रन करने की जरूरत नहीं है, जैसे ही नेटवर्क से कनेक्ट होगा वो ऑटोमेटिकली मेरे मोबाइल में ट्रांसफर होना स्टार्ट हो जाएगा।
और ये क्या करता है, ट्रांसफ़र होने के बाद ज़्यादा पावर भी कंज्यूम करता है और स्पेस भी कंज्यूम करता है। जैसे कि आजकल आपने मोबाइल्स में देखा होगा, हमारे मोबाइल में डाटा नहीं होता बट स्टिल वो दिखाई रखता है बार बार कि इनकैपेबल स्टोरेज, या हम कह सकते हैं स्टोरेज इनसफिशियंट। इसका मतलब क्या है कि आपके मोबाइल में कहीं ना कहीं वायरस है और वो वायरस कौन सा है, वॉर्म्स है, ठीक है। ये हमारा जनरली जो अनवांटेड हमारे वाईफाई नेटवर्क्स होते हैं उनके थ्रू आ जाता है मोबाइल के अंदर। इसके बाद है ट्रोजन हॉर्सेज। अभी ट्रोजन हॉर्सेज कौन से होते हैं? These are the malware program, they deceive user by appearing useful while secretly performing malicious action. अब ये देखो, इस तरह का हमारे प्रोग्राम्स होते हैं जो मुझे को दिखाते हैं कि हम आपके लिए काफ़ी यूजफुल है। जैसे कि मान लो मैं नेट पर काम कर रहा था, कल परसों मैं कुछ सर्च कर रहा था नेट के ऊपर, तो ऊपर एक लिंक आता है, वो कहता है कि download now and prevent your mobile from virus. मतलब एक इस तरह का लिंक जनरेट होता है जिसमें लिखा होता है कि आप डाउनलोड करिए इस ऐप को और अपने मोबाइल को वायरस से क्या करिए, प्रोटेक्ट करिए। मतलब कि वो मुझे ऐसे अपीयर करा रहा है कि वो बहुत ज़्यादा मेरे लिए यूज़फुल है, बट ऐसा नहीं होता। वो सीक्रेटली क्या करते हैं, मेलिशियस एक्टिविटीज़ जो है वो परफॉर्म करते हैं मेरे डिवाइस के अंदर, ठीक है। तो वो जो दिखाते अपने आप को यूज़फुल हैं बट होते वो बेकार हैं, वो होते हैं हमारे ट्रोजन हॉर्सेस। ये इंपॉर्टेंट है, ये भी याद रखना, इसके ऊपर काफ़ी बार इंफॉर्मेशन क्वेश्चन आस्क किया गया है। तो इसका काम क्या करता है, ये सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन को स्टील करता है। तो जो हमारी सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन जैसे बैंक की जो क्रेडिट कार्ड की इन्फॉर्मेशन है उनको स्टील करने का काम जो होता है वो ट्रोजन हॉर्सेस से ही किया जाता है। इसके बाद है रैंसमवेयर। रैंसमवेयर क्या है? It is a type of malware that encrypt file और on victim computer और network and making them inaccessible. अब ये क्या करते हैं रैंसमवेयर? अब कुछ अटैकर्स होते हैं, हैकर्स होते हैं, ये इस तरह का वायरस हमारे कंप्यूटर में छोड़ देंगे जो क्या करेगा, मेरी फाइल्स को इनएक्सेसिबल कर देगा। मान लो कोई मेरी इंपॉर्टेंट फाइल पड़ी है कंप्यूटर के अंदर, उसको अटैक करेगा उस फाइल को और वो ओपन होना बंद हो जाएगी फाइल। फिर ये क्या करेंगे, एक रैंसम पेमेंट डिमांड करेंगे। जो हैकर्स है वो एक रैंसम पेमेंट डिमांड करते हैं और कहते हैं कि पहले हमें पेमेंट करिए फिर हम आपकी फाइल को ऑपरेट करवाएंगे, ठीक है। तो इस, इस तरह के जो वायरस होता है इसको कहते हैं रैंसमवेयर। ये भी इंपॉर्टेंट है। तो रैंसमवेयर में क्या है, जो अटैकर्स जो हैकर्स हैं वो मेरे पर्टिकुलर फाइल को अटैक करते हैं और उसको क्या कर देते हैं, क्लोज डाउन कर देते हैं। जब तक मैं कोई एक पेमेंट नहीं करूंगा उनको तब तक वो फाइल ओपन नहीं होगी। उस पेमेंट को भी क्या कहा जाता है, रैंसम पेमेंट कहा जाता है। इसके बाद है स्पाईवेयर। अब स्पाईवेयर क्या है, स्पाई बेसिकली स्पाई का काम क्या होता है, इंफॉर्मेशन को क्या करना, लीक करना, ठीक है, या सेंसिटिव इंफॉर्मेशन को कैप्चर करना। तो spyware is design to secretly gather information about a users activity. तो ये यूजर्स की एक्टिविटी की इन्फॉर्मेशन को क्या करते हैं, गैदर करते हैं कि मैं अपने डिवाइस पर क्या क्या परफॉर्म कर रहा हूँ, ये किसको पता होगा, जो कनेक्ट होगा इस चीज़ से, ठीक है, विदाउट देयर नॉलेज और consent. It can track browsing habits, record keystrokes and capture personal information. जैसे कि मान लो कल मैं गूगल पर कुछ सर्च कर रहा था और आज वो चीज़ मुझे इंस्टाग्राम पर शो हो रही है। हालांकि ये तो आजकल ऐप्स कर रहे हैं, लेकिन ये स्पाईवेयर एक टेक्निक्स होती है जिसके थ्रू वो मेरे डाटा को स्टील कर रहे हैं, उसके बाद वो चीज़ मुझे शो कर रहे हैं जो चीज़ मुझे रिक्वायर्ड है। तो ये स्पाईवेयर के थ्रू ये सारा काम किया जाता है।
चलिए लास्ट है हमारा एडवेयर। एडवेयर क्या होता है? It is a software that displays unwanted advertisement और popup window on a user's computer. तो जैसे मान लो मैं नेट पर कुछ सर्च कर रहा हूँ, सर्च करते करते कुछ पॉपअप विंडोज अपीयर हो रही है जिसमें मुझे एडवर्टाइजमेंट दिखाई जा रही है, ठीक है। वो एडवर्टाइजमेंट्स हो सकता है कि वो मुझसे लिंक करती हो, ना भी हो सकता है कि लिंक भी ना करती हो। तो ये किस तरह का होता है? ये होता है एडवेयर, ठीक है। हालांकि ये वायरस में नहीं काउंट किया जाएगा, बट स्टिल ये अनवांटेड एडवर्टाइजमेंट होती है, दैट्स वाई इसको एक, इसको एक वायरस ट्रीट किया गया है, इसको कहते हैं हम एडवेयर, ठीक है। होप सो क्लियर हो गया होगा। ओके, सो चलिए फ्रेंड्स अपना नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करते हैं, दैट इज सर्च इंजन्स। तो जिस तरह हमारा types of virus हैं, सेम हमारे टाइप्स ऑफ सर्च इंजन्स भी हैं, ठीक है, जिनमें से एज यूजुअल हमारा एक मैच ऑफ द फ्लोइंग का क्वेश्चन क्रिएट होता है। एक साइड आपको सर्च इंजन के टाइप्स दे रखे होंगे, दूसरी साइड उसका मीनिंग दे रखा होगा। अगर जनरल सेंस में बात करें तो सर्च इंजन होता क्या है? तो बेसिकली जहाँ से हम चीज़ों को सर्च करते हैं, ठीक है, वो हमारा सर्च इंजन। हम जनरली सर्च करने के लिए गूगल का ही यूज़ करते हैं और वो जनरल लेवल पे ही हम उसी चीज़ का यूज़ करते हैं। लेकिन इसके अलावा और भी कई सारे सर्च इंजन होते हैं जिसके बारे में शायद हमें नहीं पता होता। तो नेक्स्ट स्लाइड में हम जानेंगे कि कौन-कौन से हमारे पास सर्च इंजन हैं जिसका हमें पता होना चाहिए और जो एग्जाम में भी पूछे जाते हैं। ओके, सो चलिए देखते हैं कौन-कौन से हमारे पास सर्च इंजन। तो पहले बात करते हैं कि सर्च इंजन होता क्या है। तो सर्च इंजन क्या है? बेसिकली ये एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम है that helps people to find the information they are looking. तो बेसिकली सर्च इंजन क्या हेल्प करता है, जिस चीज़ के बारे में मैं जानना चाहता हूँ, जो उनसे इन्फॉर्मेशन मैं गेन करना चाहता हूँ, उसके बारे में मुझे इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता है कौन? Search engine. जैसे कि गूगल है, मुझे कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए मैं गूगल पर जाकर सर्च कर लेता हूँ, तो गूगल एक सर्च इंजन है। Search engine are able to return result quickly even with million of website online by scanning the internet continuously. तो हम इसमें मिलियन ऑफ वेबसाइट है, मैं से जैसे कोई चीज़ भी सर्च करता हूँ तो वो एक मिनट में सर मेरे पास रिजल्ट आ जाता है, ठीक है। अब सर्च इंजन कितने तरह के हैं? तो सर्च इंजन हमारे पास टोटल सात तरह के हैं। पहला है जनरल सर्च इंजन, दूसरा है वर्टिकल सर्च इंजन, तीसरा है social media search engine, logical search engine, academic search engine, deep web search engine और प्राइवेट सर्च इंजन। ओके, तो वन बाय वन जानते हैं। सबसे पहले बात करते हैं जनरल सर्च इंजन। नाम से पता लग रहा है जनरल, जो काम भी क्या करेगा जनरल ही करेगा। So general search engine like Google, Bing, Yahoo are the most common type. They index web pages from across the internet and provide comprehensive research result. तो बेसिकली क्या है, जो जनरल सर्च इंजन है वो जनरल ही काम करते हैं। मुझे कोई भी जनरल इन्फॉर्मेशन चाहिए मैं इस सर्च इंजन के थ्रू गैदर कर सकता हूँ। जैसे कि याहू, गूगल, बिंग, ये सारे जनरल सर्च इंजन है। आप कभी भी कोई चीज़ सर्च करते हो, वैसे तो कॉमन हमारा गूगल ही रहता है, लेकिन बिंग और याहू के ऊपर भी जाकर आप इन चीज़ों को सर्च कर सकते हो, ठीक है। याहू तो फिलहाल के लिए बंद हो गया, लेकिन बिंग फिलहाल के लिए चल रहा है, तो यहाँ पर जाकर आप चीज़ों को सर्च कर सकते हो।
General search engine uses algorithm to determine the relevancy and ranking of web pages. अब इतनी सारी वेबसाइट्स हैं, अब मैं कुछ सर्च कर रहा हूँ तो पर्टिकुलर वेबसाइट ऊपर ऊपर शो होती है, तो वो किस चीज़ के ऊपर काम करती है, वो एल्गोरिथम के ऊपर काम करती है, ठीक है। जैसे कि आप मान लो कोई वीडियो सर्च कर रहे हो UGC NET के रिगार्डिंग, अब वो किसी भी यूट्यूबर की वीडियो ऊपर आ सकती है, वो किस बेस पर आ रही है, वो एल्गोरिथम के बेस पर आ रही है। तो हमारे जो सर्च इंजन है वो एल्गोरिथम पर ही क्या करते हैं, काम करते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं वर्टिकल सर्च इंजन। अब ये वर्टिकल सर्च इंजन कौन से होते हैं? Vertical search engine focus on specific industry, topic और निच। तो याद रखना जो वर्टिकल सर्च इंजन होते हैं ना, वो ब्रॉड एरिया पर काम नहीं करते, वो एक स्पेसिफिक चीज़ों पर काम करते हैं, स्पेसिफिक इंडस्ट्रीज पर काम करते हैं और हम कह सकते हैं पर्टिकुलर निच पर काम करते हैं, ठीक है। They provide more targeted result by crawling and indexing website with a particular domain. तो ये क्या करते हैं, इन सर्च इंजन में हमें स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन देखने को मिलती है, ठीक है। तो जैसे मान लो मैं फूड के बारे में सर्च कर रहा हूँ, अब फूड तो कोई सा भी आ सकता है, वेजिटेरियन भी आ सकता है, नॉन वेजिटेरियन भी आ सकता है, फास्ट फूड भी आ सकता है, होममेड फूड भी आ सकता है, बट जो वर्टिकल सर्च इंजन है ना, वो मुझे स्पेसिफिक रिजल्ट ही देगा जिस चीज़ के बारे में मैं सर्च कर रहा हूँ। जैसे कि बात करते हैं news search engine, image search engine. अब मान लो गूगल इमेजेस पर आप जाओगे तो आपको वहाँ पे जितने भी सारे के सारे इमेजेस ही दिखेंगे। आप कुछ भी सर्च करोगे, मान लो आप बिल्डिंग सर्च कर रहे हो तो बिल्डिंग की इमेजेस ही आपको देखने को मिलेंगी, ठीक है, उसके बारे में आर्टिकल्स नहीं मिलेंगे। तो ये जो सर्च इंजन होते हैं ये कौन से होते हैं, ये वर्टिकल सर्च इंजन होते हैं। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। असर्शन रीजन में भी क्वेश्चन आ सकता है और मैच ऑफ द फॉलोइंग में भी आपसे पूछा जा सकता है। चलिए इसके बाद हम बात करते हैं सोशल मीडिया सर्च इंजन। इसके बारे में तो बताने की भी शायद जरूरत नहीं होगी। आज के टाइम में हम सबसे ज़्यादा जो कनेक्टेड हैं वो सोशल मीडिया से ही हैं, ठीक है। तो सोशल मीडिया सर्च इंजन क्या है, बेसिकली प्लेटफॉर्म है हमारे Facebook, Twitter, Instagram. They search engine allow user to find post, profiles, hashtag और other content within the platform. तो जितना भी हम ऑनलाइन काम करते हैं, ऑनलाइन फेसबुक पर हम डिस्कशन करते हैं या मैसेज चैट्स वगैरह करते हैं, इंस्टाग्राम पर करते हैं, ये सारा जो पार्ट है हमारा किस चीज़ का है, सोशल मीडिया सर्च इंजन का है, ठीक है, जहाँ पे हमें सोशल गैदरिंग देखने को मिलती है। Social media search engine prioritize relevance based on the factors like user connection, engagement, popularity, इन चीज़ों पर यह क्या करता है, काम करता है। तो बेसिक्स है हमारा। इसके बाद हम बात करते हैं लोकल सर्च इंजन। तो लोकल सर्च इंजन क्या है, जो लोकल लेवल पर रहकर क्या करेगा काम, आपको लोकल इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करेगा जो सर्च इंजन, वो कौन सा होता है, लोकल सर्च इंजन होता है। जैसे कि मैं बात करता हूँ गूगल मैप्स की, तो गूगल मैप्स की अगर मुझे अपने गली के, अपने मोहल्ले के बारे में या अपने मोहल्ले से अगले मोहल्ले के बारे में जानना है, वो भी मुझे प्रोवाइड कर देगा। तो लोकल लेवल की चीज़ें भी मुझे क्या करेगा, प्रोवाइड कर देगा। तो ये जो सर्च इंजन है कौन सा है, लोकल सर्च इंजन कहलाएगा, ठीक है। That are relevant to a specific geographical location, they help user to find business, services, attraction and events within their vicinity. Example है गूगल मैप्स, हम बता सकते हैं। ट्रिप एडवाइजर हमें एडवाइस करता है, हमारे लोकल लेवल पे भी एडवाइस करता है और पर्टिकुलर लोकेशन के बारे में भी क्या करता है, एडवाइस करता है। तो ये कौन सा सर्च इंजन है, ये हमारा है local search engine. Hope so clear हो गया होगा। चलिए अब हम बात करते हैं एकेडमिक सर्च इंजन। ये हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जितने भी आप देख रहे हो वीडियो उन सभी के लिए इंपॉर्टेंट है एकेडमिक सर्च इंजन, ठीक है। अब एकेडमिक सर्च इंजन क्या है, ये हमारी एकेडमिक फील्ड में हेल्प करता है। जैसे कि हम बात करते हैं गूगल स्कॉलर की, या हम Microsoft academic specialize in index, indexing scholarly literature and research papers, या हम रिसर्च गेट की बात करते हैं। तो ये सर्च इंजन क्या करते हैं, हमें रिसर्च पेपर्स के रिगार्डिंग, ठीक है, आर्टिकल्स के रिगार्डिंग हमें इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं। इनका काम ही रिसर्च इंजन का यही होता है कि ये क्या करते हैं, जितनी भी एकेडमिक फील्ड से रिलेटेड रिक्वायरमेंट होती है, चाहे बुक्स हो गया, जर्नल हो गया, पेपर हो गया, वो सारी चीज़ें हमें प्रोवाइड करते हैं academic search engine. So they prioritize academic content including journals, conference papers, thesis and research publication. तो इस सर्च इंजन के अंदर हम ये सारी चीज़ें गैदर कर सकते हैं, ठीक है। तो एकेडमिक नाम से पता लग रहा है, जो हमें एकेडमिक फील्ड के रिगार्डिंग हेल्प करता है वो एकेडमिक सर्च इंजन है। इसके बाद है डीप वेब सर्च इंजन। अब ये डीप वेब सर्च इंजन कौन सा होता है? It refers to that engine to provide search result from the deep web और हिडन वेब। अब ये सर्च इंजन ऐसा है जो मुझे हिडन इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है, जो जनरल लेवल पे मुझे देखने को नहीं मिलेगी, ठीक है, वो मुझे हिडन चीज़ें जो हैं इस इंजन के अंदर हमें देखने को मिलेंगी डीप वेब सर्च इंजन के अंदर। The deep web refers to part of internet that are not index by general search engine. तो जैसे मान लो कोई ऐसी चीज़ है, मैं गूगल पर सर्च करता हूँ, मुझे नहीं देखने को मिलेगी, लेकिन अगर वही चीज़ मैं डीप वेब सर्च इंजन पे हूँ तो उसके चांसेस है कि मुझे देखने को मिले, ठीक है। तो कोई चीज़ ऐसी होती है जिनको हम जनरल नहीं कर सकते, वो डीप वेब के अंदर ही आपको देखने को मिलेंगी। So deep web search engine जैसे कि हमारा है डक डक गो। अब क्वेश्चन जनरली एक बार आया भी हुआ है कि जो डक डक गो है वो किस तरह का सर्च इंजन है, डीप वेब, जनरल, एकेडमिक या व्हाटएवर। तो इस तरह से आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। तो डी डक डक गो जो है और जो टॉर सर्च है ये डीप वेब सर्च इंजन है। इसके अंदर हमें ऐसी इंफॉर्मेशन देखने को मिलती है जो हमें जनरल लेवल पर नहीं देखने को मिलती है। इसके बाद है प्राइवेट सर्च इंजन। तो प्राइवेट सर्च इंजन कौन सा है? अगेन जो डीप वेब है वो एक प्राइवेट सर्च इंजन ही है, क्योंकि ये पब्लिक डोमेन में सारे काम नहीं करता है। यहाँ पर हमें ऐसी ऐसी इंफॉर्मेशन, ऐसी ऐसी चीज़ें देखने को मिलेंगी जो हमें जनरल लेवल पर नहीं देख सकते हैं, ये जिसके ऊपर गवर्नमेंट ने रेस्ट्रिक्शंस लगा रखी हैं वो हमें यहाँ पर देखने को मिल सकती हैं, ठीक है। तो ये होता है हमारा private search engine. So they do not track और स्टोर पर्सनल इन्फॉर्मेशन। तो खास बात इसकी ये रहती है प्राइवेट सर्च इंजन की, ये हमारी इन्फॉर्मेशन को स्टोर नहीं करते हैं। जैसे कि जनरल सर्च इंजन के अंदर कुकीज़ हमारा काम करती हैं, कैचे मेमोरी होती है जो हमारी इन्फॉर्मेशन को स्टोर कर लेती है, लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं किया जाता है। होप सो क्लियर हो गया होगा। इसके बाद फ्रेंड्स बात करते हैं फाइल फॉर्मेट्स की। अब कुछ फाइल फॉर्मेट्स हैं, इसमें समझने वाला कुछ रहेगा नहीं इसके अंदर बेसिकली, बट हमें कुछ फाइल फॉर्मेट्स दे रखे होंगे जो हमें पता होना चाहिए। बहुत बार इसमें से क्वेश्चन आए हुए हैं, ठीक है। तो फाइल फॉर्मेट्स के रिलेटेड डायरेक्ट क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं। जैसे कि आपसे पूछा जाएगा, एक पर्टिकुलर फाइल फॉर्मेट दे दिया जाएगा एम पी थ्री, और पूछा जाएगा ये किस चीज़ का है, ये वीडियो का है, ऑडियो का है या टेक्स्ट का है, व्हाटएवर किस चीज़ का है ये। तो इस तरह से क्वेश्चन इसमें आस्क किए गए हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है अपने आप में। चलिए देखते हैं।
तो ये जनरली मैं आपके साथ जब PDF शेयर करूंगा तो वहाँ पे आप इसको देख सकते हैं, ठीक है। फिलहाल के लिए आप जान लीजिए इनकी जो फुल फॉर्म है, एम पी फोर की फुल फॉर्म क्या है, बेसिकली ए वी आई की फुल फॉर्म क्या है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से भी आपको क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। तो जितने भी वीडियो फॉर्मेट है हमारे पास, वीडियो फॉर्मेट कौन से होते हैं, एम पी फोर हो गया, ए वी आई हो गया, M K V, M O V, W M V, और ये किस किस वर्जन में काम करते हैं। अब सारे के सारे एंड्रॉयड में काम नहीं करेंगे और सारे के सारे एप्पल में भी काम नहीं करेंगे। तो कुछ ऐसे हैं जो एंड्रॉयड में काम करते हैं, कुछ ऐसे हैं जो एप्पल में काम करते हैं, इस चीज़ का भी आपको पता होना चाहिए। सो अगर एम पी फोर की बात करें तो इसको कहते हैं M P E G four part fourteen, a widely supported video format that offers efficient compression and good quality video quality हमें प्रोवाइड करता है। ए वी आई भी सेम ऐसा ही है, ऑडियो वीडियो इंटरलीव है, इसका फुल फॉर्म इंपॉर्टेंट है, याद रखना। ए वी आई की audio video interleave, a popular video format developed by Microsoft, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये किसने डेवलप किया था, तो ए वी आई जो है माइक्रोसॉफ्ट ने डेवलप कर रखा है। It supports multiple video and audio. इसके बाद हम बात करते हैं एम के वी। एम के वी का क्या है, मेट्रोक्सा वीडियो। तो again an open source container format that hold multiple videos streamline in a single file. M O V बात करें तो quick time movie, a format developed by Apple. तो याद रखना एम ओ वी किसने डेवलप कर रखा है, एप्पल ने डेवलप कर रखा है, तो एप्पल के ही फोन इसको सपोर्ट करते हैं एम ओ वी को। डब्ल्यू एम वी की बात करें तो window media, window media video, a video that developed by Microsoft provides good compression suitable for Windows based system. तो विंडोज़ के लिए ज़्यादा सूटेबल रहता है ये हमारा विंडो मीडिया वीडियो। तो जनरली आप जब आप, अ, पीसी को ऑन करते हो तो जो हमारी वीडियो रन करती हैं वो इसी में करती हैं। इसके बाद F L V, F L V की full form flash video, a format commonly used for web video playback and popularised by Adobe Flash. इसके बाद M E P G moving picture expert group, इसकी फुल फॉर्म काफ़ी बार पूछी जाती है फ्रेंड्स, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसकी फुल फॉर्म बहुत बार पूछी जाती है। तो a format commonly used for DVD video playback and television broadcasting के लिए बेसिकली इसका यूज किया जाता है। तो जब आप एलईडी अपनी चलाओगे तो वहाँ पे ये ऑप्शन स्पेसिफिक आते हैं कि एम पी ई जी में देखना है या वटेवर कुछ में देखना है, तो ये उसी को सपोर्ट करता है। इसके बाद थ्री जी पी, बहुत टाइम पहले चलता था थ्री जी पी, अब तो फिलहाल ये बंद हो गया, जब पुराने फ़ोन्स आते थे उसमें थ्री जी पी चलता था, ठीक है। M P four, M four V, तो याद रखना एम पी फोर एंड्रॉइड को सपोर्ट करता है, एम फोर वी जो है एप्पल ने डेवलप कर रखा है, ये सिमिलर है एम पी फोर के। ओके, होप सो क्लियर हो गया होगा। चलिए अब इमेज फाइल फॉर्मेट की बात करें तो इमेज फाइल फॉर्मेट में हमारे पास सबसे पहले आता है जे पी ई जी, जिसमें हमारी सारी फाइल्स जो इमेज होती हैं वो सारी जे पी ई जी में ज़्यादातर होती है। तो इसकी फुल फॉर्म क्या है, जॉइंट फोटोग्राफिक एक्सपर्ट्स ग्रुप। याद रखना ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, फुल फॉर्म काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगी इनकी। उसके बाद P N G, P N G की फुल फॉर्म क्या है, portable network graphic, a lossless image format that support transparency and provide high quality image. तो पीएनजी की जो इमेज होती है वो जनरली हाई क्वालिटी की होती है इन कंपैरिजन टू जेपीईजी। इसके बाद जीआईएफ काफ़ी चल रहा है आजकल, WhatsApp पे भी हम शेयर करते हैं। फुल फॉर्म है ग्राफिक इंटरचेंज फॉर्मेट। इसकी फुल फॉर्म दो बार पूछी भी गई है, याद रखना है, फुल फॉर्म काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगी इनकी।
तो ये फॉर्मेट डेट सपोर्ट एनिमेशन, जो एनिमेशन को सपोर्ट करता है। इसके बाद है B M P, bitmap image, a standardize image that stores colour data for each pixel. तो जनरली जो पेंट के अंदर हम इमेज क्रिएट करते हैं वो बी एम पी के अंदर ही आती हैं। इसके बाद है T I double F, tagged image file format, a versatile format used for storing high quality images. तो जो हाई क्वालिटी इमेजेस को स्टोर करता है। इसके बाद हम बात करते हैं J P E G 2000, a format based on velvet compression that offers high compression ratio and improved image quality. ठीक है, तो ये क्या करता है, हाई हमारी कॉम्प्रेशन रेशियोज और इम्प्रूव्ड इमेज क्वालिटी हमें ऑफर करता है जेपीजी 2000। इसके बाद S V G, scalable vector graphics है, again scaled without losing quality. इसमें क्वालिटी हमारी लूज नहीं होती इमेज की, लेकिन वो हाई एमबी और जीबी की हमें हाई एमबी की बेसिकली देखने को मिलती है। इसके बाद H E I F, high efficiency image format. तो हाई एफिशिएंसी इमेज फॉर्मेट क्या है, ए मॉडर्न इमेज फॉर्मेट है ये, offer high compression efficiency and support advance feature. तो ये एडवांस फीचर्स को हमारा क्या करता है, सपोर्ट करता है। इसके बाद पीएसडी है, फोटोशॉप डॉक्यूमेंट है हमारा। The native file format of Adobe Photoshop, PSD file supports layer transparency and other advance feature. तो ये सारे एडवांस हमारे चलते आ रहे हैं, ठीक है। तो बट आपको सिर्फ इतना पता होना चाहिए कौन कौन सा जो है हमारा इमेज का वर्जन है, कौन कौन सा हमारा ऑडियो का है, ये इंपॉर्टेंट है। दूसरा इनकी फुल फॉर्म इंपॉर्टेंट है। अदरवाइज मैं ये PDF आपसे क्या शेयर कर लूँ कर दूंगा, वहाँ पे आप जाकर इसको अच्छे से पढ़ सकते हैं। अब हम बात करते हैं साउंड फाइल फॉर्मेट। तो साउंड की कौन कौन सी फाइल फॉर्मेट है हमारे पास? सबसे पहला है M P three. M P three की फुल फॉर्म क्या है? M P G one audio layer three. तो ये वाइडली यूज है। एम पी थ्री को हमको पता है कि बहुत टाइम पहले काफ़ी यूज़ होता था, फिलहाल के लिए तो हम वीडियोज़ में ही ज़्यादा काम चला लेते हैं, एम पी थ्री का इतना यूज़ नहीं है, लेकिन पहले इसका बहुत यूज़ होता था। इसके बाद है W A V, wave form audio file format that provides high quality uncompressed audio file. तो बेसिकली क्या है, हमारी जो फाइल्स होती हैं डब्ल्यू ए वी की वो हाई क्वालिटी की होती है in comparison to M P three. इसके बाद है F L A C, free lossless audio codec, a lossless audio codec format that provide high quality audio compression without any loss of data. F L A C files return the audio qualities result in higher file larger size. सीधी सी बात है, जहाँ पे क्वालिटी का कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया जा रहा उसकी जो फाइल का साइज है वो कैसा रहेगा, ज़्यादा ही रहेगा। इसके बाद है A I double F, audio interchange file format. So a file format develop by Apple. तो ये याद रखना कौन सी एप्पल की है और कौन सी हमारी जनरल माइक्रोसॉफ्ट ने डेवलप कर रखी है, इन चीज़ का भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये भी हाई क्वालिटी और अनकॉम्प्रेस्ड रहती है। W M A, window window media audio, तो ये माइक्रोसॉफ्ट ने डेवलप कर रखा है। तो जनरली जितने भी हमारी जो चलते हैं एम पी थ्री सॉन्ग्स वगैरह जो रन करते हैं वो इसके थ्रू ही करते हैं। इसके बाद है A A C, advance audio coding, a popular audio format known for its improved sound quality compare to M P three. तो इसकी अगेन साउंड क्वालिटी ज़्यादा इंप्रूवमेंट है in comparison to M P three. A A C is commonly use for streaming mobile devices and digital music distribution. तो जो लाइव स्ट्रीमिंग होती है बेसिकली ए ए सी के थ्रू हम करते हैं। इसके बाद है A L A C, Apple lossless audio codec, again Apple ने डेवलप कर रखा है। M P four Although primarily known as video format but MP4 can also contain audio tracks. So ये भी इंपॉर्टेंट है, याद रखना। MP4 वैसे तो हमारा वीडियो कंटेंट के लिए चलता है, लेकिन इसको हम आजकल जो है किसमें, ऑडियो ट्रैक्स में भी इसको यूज़ करने लग गए हैं, ठीक है। जैसे कि AAC और MP3, MP4 is commonly use for multimedia playback and streaming. तो वैसे तो जनरली आप अगर MP4 general आता है तो उसको आप ऑडियो में, सॉरी वीडियो में ही लेकर चलोगे, लेकिन फिलहाल के लिए ये भी जान लीजिए कि इसका यूज़ जो है ऑडियो में भी होने लग गया है। DSD direct stream digital, तो लाइव स्ट्रीमिंग के लिए हम इसका यूज़ करते हैं DSD का, डायरेक्ट स्ट्रीम डिजिटल, ठीक है। अब बात करते हैं मेजर एक्रोनिम्स इन ICT. तो ICT में काफ़ी सारे ऐसे हैं जो हमारी जो फुल फॉर्म्स हैं ऐसी जिनको बहुत बार पूछा जाता है, ठीक है, जिन जो ज़्यादा यूज़ भी होती है उनका पूछा भी बहुत ज़्यादा जाता है, फुल फॉर्म्स जो बेसिकली है। तो चलो देख लेते हैं एक बार। तो ये बहुत बेसिक चीज़ है फ्रेंड्स, जब PDF शेयर करी जाएंगी तो उसमें से पढ़ लेना आप, ठीक है, समझने वाला इसमें कुछ है नहीं खास। तो ICT information and communication technology, IT information technology, artificial intelligence, machine learning, deep learning, IoT internet of things, virtual reality, AR augmented reality. देखो ये ये चीज़ें जो हैं AR VR, देखो AR VR का आजकल बहुत ट्रेंड चल रहा है, इनकी फुल फॉर्म आपसे पूछी जा सकती है। तो वर्चुअल रियलिटी और ऑगमेंटेड रियलिटी, वर्चुअल रियलिटी तो हमें भी फिर भी पता होता है, लेकिन AR का मतलब होता है ऑगमेंटेड रियलिटी, UI का यूजर इंटरफेस, UX का यूजर एक्सपीरियंस, GUI का ग्राफिक यूजर इंटरफेस, API का application programming interface, ERP enterprise resource planning, CRM customer relationship management, CMS content management system, SEO search engine optimization, HTML hypertext markup language, CSS cascading style sheets, ये भी इंपॉर्टेंट है, SQL structured query language, ये भी इंपॉर्टेंट है, HTTPS hypertext transfer protocol, SSL secured socket layer, ये इंपॉर्टेंट है, TLS transport layer security, DNS domain name system, ये भी इंपॉर्टेंट है, LAN local area network, WAN wide area network, VPN virtual private network, IP internet protocol, TCP transmission control, DHCP dynamic host configuration, FTP file transfer protocol, SSH secure shell, WPA WiFi protected access, GSM global system for mobile communication, काफ़ी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स ये। CDMA code division multiple access, NFC near field communication, RFID radio frequency identification, again काफ़ी इंपॉर्टेंट। GPS इसके बारे में पूछा भी गया है, global positioning system last time जो नेट का एग्जाम हुआ था उसमें स्पेसिफिक पूछा गया था question. SIM subscriber identity module काफ़ी बार पूछा गया है। BIOS basic input output system, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो जितने भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं मैंने वही मेंशन कर रखी है, ठीक है। तो काफ़ी मेहनत कर रखी है, अगर थोड़ा सा भी लग रहा है कि ये आपके लिए कहीं ना कहीं बेनिफिशियल होने वाला है तो प्लीज़ लाइक जरूर करना, ठीक है, और अपने फ्रेंड्स का शेयर भी कर देना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर आप UGC NET paper की प्रिपरेशन कर रहे हैं, पेपर वन और पेपर टू कॉमर्स की।
ठीक है, CPU central processing unit, GPU graphic processing unit, RAM random access memory, ROM read only memory, SSD solid state drive, HDD hard disk drive, USB universal serial bus, I triple E institute of electrical and electronics engineer, ISP internet service provider, XSS cross site scripting. Hope so clear हो गया होगा। ये सब चीज़ें आपको PDF में मिल जाएंगी तो आप देख लेना। ठीक है, लास्ट टॉपिक पर वर्क करते हैं अपने URL, uniform resource locator. Topic काफ़ी छोटा है लेकिन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, यूआरएल काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और काफ़ी स्मॉल है, इसमें कुछ ज़्यादा कुछ है नहीं। ठीक है, एक एड्रेस है बेसिकली हमारा, जैसे हमारा नॉर्मल घर का एड्रेस होता है सेम ऐसे ही साइट के भी अपने अपने एड्रेस होते हैं जो डिफाइन किए जाते हैं यूआरएल के थ्रू। तो यूआरएल स्टैंड फॉर, पहली बात तो इसकी जो फुल फॉर्म है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। अब ये है क्या? So it is a web address that specify the location of a resource on the internet. तो बेसिकली एक वेब एड्रेस है जो लोकेशन को स्पेसिफाई करता है। जैसे कि मान लो मैं कोई वेबसाइट सर्च कर रहा हूँ, अब वेबसाइट सर्च करता हूँ वो ऑटोमेटिकली आगे आ जाती है, तो वो जो एक लोकेशन होती है उस वेबसाइट की, ठीक है, उसको सर्च करने में हेल्प करता है हमारा URL. URL have a specific structure. अब यूआरएल का एक स्पेसिफिक स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, यूआरएल में कई सारी चीज़ें इंक्लूड होती हैं, वो कौन कौन सी होती हैं चलिए देखते हैं। सबसे पहला तो होता है इसके अंदर प्रोटोकॉल। अब प्रोटोकॉल क्या होता है? प्रोटोकॉल हमारा स्पेसिफाई करता है rules and convention for communication between the client and the server. ठीक है, तो प्रोटोकॉल बेसिकली क्या करता है, लिंक बनाने का काम करता है क्लाइंट के बीच में और सर्वर के बीच में। अब प्रोटोकॉल कौन सा होता है हमारा? H T T P, hypertext transfer protocol और एच टी टी पी एस। तो पहला काम जो लिंक बनाने का होता है वो प्रोटोकॉल का होता है। उसके बाद होता है डोमेन। डोमेन क्या होता है? Identify the specific website, जैसे डॉट कॉम हो गया, डॉट इन होते हैं, ये हमारे डोमेन होते हैं बेसिकली। ठीक है, तो ये साइट्स को आइडेंटिफाई करने में क्या करता है, हेल्प करता है। <clears throat> जैसे कि एग्जांपल हम बात करें डॉट कॉम। इसके बाद पाथ। पाथ क्या होता है? Represent the specific location. Path represent करता है कि वो जो फाइल है वो किस लोकेशन पर है, वो डिफाइन किया जाता है पाथ के थ्रू। ये भी पार्ट है किस चीज़ का, यूआरएल का। इसके बाद है पैरामीटर। पैरामीटर क्या है? It includes in the URL to pass additional information to the server. अब सर्वर को कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन की जो रिक्वायरमेंट होती है वो उसको पैरामीटर्स के थ्रू दी जाती है, सच एज क्वारीज और data for dynamic content generation. तो अगर उसके रिगार्डिंग कुछ और हमें एडिशनल इन्फॉर्मेशन की है तो वो प्रोवाइड करते हैं, हमारे पैरामीटर्स अलग से होते हैं जो काम करते हैं। इसके बाद है फ्रेगमेंट। फ्रेगमेंट क्या होता है? The fragment refers to a specific section और anchor within a web page. अब मान लो एक वेबसाइट खोली, वेबसाइट के अंदर काफ़ी सारे वेब पेजेस होंगे, उस वेब पेजेस का एक स्पेसिफिक सेक्शन जो होता है उसको हम कहते हैं फ्रेगमेंट। ठीक है, जैसे कि मान लो मैंने विकीपीडिया की कोई वेबसाइट खोली, अब उसमें तीन पेज वेब पेजेस थे, वेब पेजेस के अंदर एक टॉपिक आ रहा था जो था हमारा यूआरएल का, सपोज करो यूआरएल का ही एक टॉपिक था। अब वो जो एक पर्टिकुलर टॉपिक है वो फ्रेगमेंट कहलाएगा। पूरे वेब पेजेस में से सिर्फ मैं पर्टिकुलर टॉपिक पर फोकस कर रहा हूँ तो वो क्या कहलाता है, फ्रेगमेंट।
अब एग्जाम्पल के थ्रू देखना, जैसे कि मान लो एक साइट पर मैंने सर्च करा H T T P S slash W W dot example dot com path page dot H T M L I D one two three section one. अब इसमें सारी चीज़ें आ गई, इसमें मेरा डोमेन नेम भी आ गया, इसमें मेरा पाथ भी आ गया, पैरामीटर भी आ गया, फ्रेगमेंट भी आ गया। कैसे आ गया? प्रोटोकॉल क्या है इसके अंदर, H T P P S है, ठीक है। उसके बाद हमारा डोमेन नेम कौन सा है, ये एग्जाम्पल डॉट कॉम हमारा डोमेन है। पाथ जो है हमारा, ठीक है, जो हमारा बताता है कि कहाँ पर हमारी फाइल रखी हुई है वो है। पैरामीटर क्या है, I D one two three, तो पैरामीटर हमें एडिशनल इन्फॉर्मेशन बताता है कि इसी के रिगार्डिंग। उसके बाद है फ्रेगमेंट। फ्रेगमेंट मतलब कि इतने बड़े वेब पेज के अंदर मेरे को कौन सी चीज़ पर जाना है, तो बहुत सारे सेक्शन दे रखे होंगे। सेक्शन वन पर मुझे क्या करना है, काम करना है, तो सेक्शन वन मेरा क्या कहलाएगा, फ्रेगमेंट कहलाएगा। होप सो बात क्लियर हो गई होगी फ्रेंड्स। बहुत छोटा टॉपिक था लेकिन काफ़ी इंपॉर्टेंट है यूआरएल भी। ओके, तो मैंने कोशिश यही करी है कि आपका भी टाइम वेस्ट ना हो, मेरा भी टाइम वेस्ट ना हो, जितना इंपॉर्टेंट है वो कराओ, बस इनफ है, ठीक है। फालतू इन्फॉर्मेशन देने की अभी नीड नहीं है। रिवीजन पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी बेस्ट रहने वाली है वीडियो, ठीक है। पर्सनल लेवल पर बता रहा हूँ, अगर आपको यकीन नहीं होता तो आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन उठाना और अटैम्प्ट करके देखना। इस वीडियो को देखने के बाद उसको अटैम्प्ट करने की कोशिश करना, यकीन मानिए आपके इजीली अटैम्प्ट हो जाएंगे। ओके सो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर आप UGC NET paper 1 की और पेपर 2 कॉमर्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं। Thank you friends for watching.